दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल प्रैक्टिकली साइट विजिट में। दोस्तों, अधिकतर मकान में हम यही कोशिश करते हैं कि जितनी हम मजबूती मकान में दे सकते हैं, चाहे वो स्ट्रक्चर की बात हो, चाहे लोड कैरिंग कैपेसिटी की बात हो, चाहे मकान बनाने की बात हो, जितना ज़्यादा हम मकान में मजबूती देते हैं हमारे मकान के लिए उतना ही बेहतर माना जाता है। लेकिन कुछ एक चीज़ें होती हैं जिनमें हम जो बहुत ज़रूरी चीज़ें होती हैं, मैं अधिकतर अपनी वीडियोस के अंदर बताता हूँ कि किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है स्ट्रक्चर के अंदर। अधिकतर हमारी जो वीडियो आती है वो स्ट्रक्चर बेस के ऊपर ही आती है। तो आज की वीडियो भी हमारी स्ट्रक्चर बेस के ऊपर है कि जब भी आप स्ट्रक्चर में काम करवाते हो तो एक ऐसा पॉइंट होता है जो कि अधिकतर लोगों को पता नहीं होता और वो अधिकतर लोग गलतियाँ करवाते हैं। तो आज की वीडियो भी हमारी उसी तरह की है। लेकिन वीडियो चालू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे और इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो जैसा कि आप मेरे सामने देख देख सकते हैं, जब भी हम ये पीसीसी हो चुकी है, अब पीसीसी के ऊपर फर्श लगने वाला है और उससे पहले जो ग्राउंड फ्लोर जिसे कहते हैं या फिर हम जिसे नीचे का जो हिस्सा कहते हैं, कुर्सी लेवल के ऊपर जो कॉलम बंधाया जाता है। अब दोस्तों इसमें होता क्या है कि जो भी क्लियर हाइट होती है, कॉलम की जो भी हाइट होती है वो मकान के छत तक, जैसे कि अगर मान के चलिए अगर तीन मीटर का कॉलम है और तीन मीटर तक की हमारी छत का बॉटम है तो हम उसी लेवल तक कॉलम भर, कॉलम भराने की कोशिश करते हैं। लेकिन अधिकतर लोगों को मैंने देखा है दोस्तों कि डबल लेयर के अंदर कॉलम को भराते हैं। अब जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं, ये जिस तरीके ये एक कॉलम है, उसके बाद में इस डबल कॉलम डबल लेयर में दूसरा कॉलम भरेगा। ये देख सकते हैं जो सेकंड फर्मा लगा हुआ है, ये बहुत गलत तरीका होता है दोस्तों। मैं अधिकतर अपनी वीडियो में समझा चुका हूँ कि स्ट्रक्चर में जब भी आप कॉलम कॉलम एक बहुत ज़रूरी हिस्सा होता है। एक तो उसका सावल का ध्यान रखिए, उसका लेआउट का ध्यान रखिए। अगर आपको नहीं पता तो मेरी वीडियो में आप जाके देख सकते हैं। और उसके बाद में जो ज़रूरी चीज़ है, सबसे ज़रूरी चीज़ है, वो ज़रूरी चीज़ ये है कि जो भी आप कॉलम भराते हो वो एक सिंगल लेयर में पूरा कंप्लीट होना चाहिए। इससे क्या होता है, कारण ये मैं बताता हूँ इसको कि जब भी Load Calculation होती है दोस्तों, तो Load Calculation हमेशा रेगुलर होती है, बीच में कोई लोड रुकता नहीं, सीधा रेगुलर ही नीचे ट्रांसफ़र होता है। लेकिन जब भी आप डबल लेयर के अंदर अगर कॉलम को भराते हो तो डबल लेयर में ये प्रॉब्लम आती है कि जो भी लोड आपके छत का पहले जो फर्स्ट लेयर में आता है, फिर जब नीचे ट्रांसफ़र होता है तो बीच में जो स्थिति होती है, जो क्रैक की स्थिति होती है, जो बीच में जो लेयर बनती है, अब इस जगह पर आप जैसे मैं अगर थोड़ा सा और पास में लेके चलता हूँ, अगर ये लेयर है दोस्तों, इस जगह पे आप फर्मा लगवाओगे तो दूसरी जो लेयर आएगी इस इस कॉलम को इस कॉलम पे लोड ट्रांसफ़र करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना होगा, क्योंकि लोड ट्रांसफ़र की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत दिक्कत आती है। इस जगह पे क्रैक आ सकता है। तो क्रैक आने से ये है कि आपका स्ट्रक्चर का जो लोड ले सकता है वो कॉलम वो कॉलम लोड नहीं लेगा। तो इसी चीज़ को आप ज़रूरी विशेष रूप से ध्यान रखिए दोस्तों।
वीडियो बनाने का मकसद यही है कि सिंगल लेयर के अंदर कॉलम भरना चाहिए, क्योंकि लोड ट्रांसफ़र की जो स्थिति होती है वो रेगुलर होती है, बीच में कोई लोड रुकता नहीं है, इसलिए। और फिर कॉलम का लोड ट्रांसफ़र पीसीसी पर होता है और पीसीसी सीधा फुटिंग पर होता है। मैं वीडियो में अधिकतर बता चुका हूँ, लेकिन आपको जब भी आप कोशिश करें कॉलम भरवाने की, तो कॉलम भराने से पहले इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखिए, जो भी आपकी छत की हाइट आती है क्लियर, तो उसमें भले ही अगर आठ फीट, अगर दस फीट की हाइट आती है तो आठ फीट का फर्मा भरवाइए और दो फीट जो बचता है वो छत के साथ हम भर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन आप जो स्थिति पैदा कर रहे हो वो हमेशा सेंटर में कर रहे हो, तो कॉलम जो डिफॉर्म होता है अधिकतर दोस्तों वो सेंटर के अंदर ही होता है, तो हमें उन्हीं सेंटर का विशेष रूप से ध्यान रख, ध्यान रखना है। ये देख सकते हैं आप जितने भी कॉलम जो हैं वो सेंटर में ही इनकी बॉन्डिंग बन रही है, तो सेंटर में बॉन्डिंग नहीं बननी चाहिए, ये बहुत बहुत गलत तरीका होता है। तो दोस्तों जब भी आप अपने मकान में कॉलम भरवाते हो तो इस चीज़ का विशेष रूप से ध्यान रखिए जो मैंने आपको चीज़ बताई है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।